ओम नमः शिवाय। नमस्कार मित्रों, क्या आपका नाम उमेश है? अगर आपका नाम उमा या इसके अलावा यदि आपका नाम इंग्लिश अल्फ़ाबेट के यू अक्षर से शुरू होता है तो यह वीडियो सिर्फ आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं कि जिन लोगों का नाम यू अक्षर से शुरू होता है उन लोगों के जीवन में साल 2022 में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका है, तो आप उसे भी देखें ताकि आपका आने वाला समय बेहतर एवं शानदार हो सके।
मित्रों, यदि आप अपने जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में कोई भी बातें अगर आप जानना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा WhatsApp Number है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे व्हाट्सएप करते हो तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। तो कुछ भी जानने के लिए मैसेज अवश्य करें।
मित्रों, अब आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि जिन लोगों का नाम यू अक्षर से शुरू होता है तो इन लोगों के जीवन में साल 2022 में क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके धन संपत्ति के बारे में। मित्रों, आने वाले समय में पैसों के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य से बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में भगवान शनि के कारण पैसे कमाने का मौका आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि साल 2022 में भगवान शनि की दृष्टि आपकी राशि के दूसरे घर में होगी एवं भगवान शनि की दृष्टि दूसरे घर में होने के कारण आपका आर्थिक जीवन बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। आने वाले समय में आपकी आर्थिक स्थिति बहुत ज़्यादा बलवान होगी। मित्रों, आने वाले समय में जुलाई के महीने से लेकर अक्टूबर के महीने तक का समय आपके पैसों के दृष्टिकोण से बहुत ज़्यादा मजबूत होगा। इस अवधि में पैसे कमाने का मौका आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा।
मित्रों, साल 2022 से पहले यदि आपका पैसा कहीं रुक गया था, कहीं फंस गया था, तो आने वाले समय में अपने रुके हुए धन को प्राप्त करने का प्रयास आपको करना चाहिए, क्योंकि इस काम को करने में आपके समय का सपोर्ट आपको अवश्य मिलेगा। मित्रों, साल 2022 में आपकी कुंडली के बारहवें घर में केतु की दृष्टि होगी एवं केतु की दृष्टि बारहवें घर में होने के कारण आपके खर्चों में भी बहुत ज़्यादा वृद्धि होगा। आने वाले समय में आपके कमाई में बहुत ज़्यादा वृद्धि होगा, लेकिन आपके खर्चों में भी वृद्धि अवश्य होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके कैरियर की बात करें तो कैरियर के दृष्टिकोण से भी आपका समय अच्छा बीतेगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक नौकरी करते हैं, जॉब करते हैं, तो आने वाले समय में आपके सहकर्मी, आपके कर्मचारी, इन लोगों का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा एवं इन लोगों के सपोर्ट के कारण आने वाले समय में आप अपने कार्य क्षेत्र में बहुत ज़्यादा आगे बढ़ेंगे। मित्रों, आने वाले समय में जनवरी, मई, जून, अगस्त, सितंबर एवं दिसंबर का महीना आपके करियर के दृष्टिकोण से बहुत ज़्यादा मजबूत एवं महत्वपूर्ण होगा। साल 2022 में इन महीनों में आप अपने करियर के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा तरक्की करेंगे। मित्रों, आने वाले समय में मई एवं अगस्त के महीनों में आपके नौकरी के क्षेत्र में आपके स्थानांतरण की संभावना बहुत ज़्यादा होगी एवं साल के अंत में विदेश यात्रा की संभावना बहुत ज़्यादा बनेगी। मित्रों, आपके कार्य क्षेत्र में एवं आपके जीवन में जो आपके विरोधी हैं, जो आपके दुश्मन हैं, तो आने वाले समय में अपने विरोधियों पर एवं अपने दुश्मनों पर आप हमेशा हावी रहेंगे, क्योंकि इन क्षेत्रों में आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। तो मित्रों, इसके बाद बात करते हैं आपके परिवार एवं आपके संतान के बारे में। मित्रों, आने वाले समय में आपका पारिवारिक जीवन सामान्य रहेगा, न ज़्यादा मजबूत न ज़्यादा खराब।
मित्रों, आने वाले समय में आपको गृह कलेश से दूर होकर शांति के साथ निवास करना चाहिए। मित्रों, आने वाले समय में जमीन जायदाद या धन संपत्ति के कारण आपके घर का माहौल, आपके घर का वातावरण कुछ समय के लिए बहुत ज़्यादा खराब होगा, लेकिन आने वाले समय में आपको अपने घर के माहौल को, अपने घर के वातावरण को अच्छा बनाने का प्रयास हर हमेशा करना चाहिए, क्योंकि यदि आप ऐसा करते हैं तो भगवान शनि एवं गुरु बृहस्पति का सपोर्ट आपको अवश्य मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके घर में खुशी का माहौल बहुत ज़्यादा रहेगा एवं इसके अलावा आपके परिवार में किसी का विवाह या किसी का जन्म अवश्य होगा एवं इन चीज़ों के कारण आपके घर में खुशियों का माहौल हमेशा होगा। मित्रों, आने वाले समय में आपकी माताजी के परिवार के कोई मेंबर या फिर आपका कोई भी करीबी किसी भी धार्मिक यात्रा पर जा सकता है। तो मित्रों, इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में किस टोटके को आजमाने के बाद आपका समय बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। मित्रों, यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे हरे हरे महादेव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दे। धन्यवाद। जय सिया राम।